दोस्तों इस वीडियो में हम एक बहुत ही जादा एहम बात पर डिसक्शन करेंगे कि आज की डेट में बेस्ट इंस्टेंट लोन एप कौन सी है एक कुछ जो बहुत जादा फेमस इंस्टेंट लोन एप्स है इनका स्क्रीन शोट मैंने आपके सामने लगा दिया लेकिन अगर अब एक तरह से लगी हुई है कि हमारे वाला पर्सवल लेलो यह बेस्ट है इसके अलावा Hero को पकड़ो L&T को पकड़ो ऐसी ऐसी कंपणिया जिनका कोई Finance से लेना भी नहीं देना है वो भी लगी हुई है कि हम पर्सनल लोन देती है अब आप एक चीज समझो अच्छा को नाम भी नहीं पता हुँगा कमपनियों' का वोभी कोई ना कोईka कहा देगा कि यह वाला बेस्ट है अब यह Had это असली हे बेस्ट कुन्सा है यह को आपको कोई भी नहीं बताएगा और मैं आपको सच बताओं उन्हें भी नहीं पता कि नहीं करेगी यह अपना link देदेगी और जो इसका link लगाएगा कहेगा जी इस link से apply कर लो ये वाली company best है किसी को कुछ भी नहीं पता बस लगे हुए लोग कि ये personal loan best है वो personal loan best है best क्या है इस वीडियो में हम बिल्कुल basic से समझेंगे कि personal loan हमें लेना कहां से चाहिए और कैसे ल चार वीडियो देख रहा था मेरे नजर में आ गई अलग अलग लोगों की कुछ-कुछ वीडियो पता है सच बतारों मैं इस वीडियो में आपको कोई भी link नहीं देने वाला आप description box भले ही अभी चेक कर लो कोई link नहीं दूँगा सिरफ मैंने एक awareness के लिए वीडियो जैसे मालो पहले है नम बैंकों का समझते हैं फिर इन instant loan apps भी आएंगे आज की rate में किसी भी bank में अगर मैं home loan लेने जाओ तो यह लगभग लगभग 9-10% की आसपास मिल जाता है ऐसे ही अगर मैं car loan लेने जाओ तो यह भी 9-10% की आसपास मिल जाता है लेकिन यही बैंकों से अगर मैं personal loan लेने के लिए चला जाओ तो bank काएगा जी आपको 15% कोई काएगा 12% ठीक है और कोई काएगा जी आपको जो है 25% पर भी हम देंगे तो यह personal loan इतने महंगे क्यों होते हैं देखो अगर कल को कोई home loan लेता है और अपने घर का default कर देता है तो bank फटा-फटा आ या कोई भी app भी आपको दे रही है तो वो आपके civil score को देखके आपके pen card को देखके और आपकी उकात को देखके एक loan आपको दे देती है 1 लाग का, 2 लाग का, 5 लाग का, 10 लाग का कल को कोई default कर देता है तो उसकी कोई भी चीज bank के पास गिरवी तो पड़ी नहीं है तो bank जाद से जाद क्या कर लेगा उस पर एक legal action लेगा और कानून उसे जो भी action लेगा वो लेता रहेगा लेकिन कानून की action लेने से bank का पैसा तो recover नहीं होगा इसलिए bank इस personal loan को credit card को ऐसे loans को बोलता है कि ये जो है unsecured loan है और ये वाले जो loan है जैसे आपका home loan, car loan इसे bank बोलता ह लेकि secure loan है अब obvious ही बात है जो secure loan है वो सस्ता होएगा और जो unsecured loan है वो महंगा होएगा लेकिन एक हद भी होती है न कि मानके चलो कि अगर मैं bank से personal loan ले रहा हूं तो bank मानलो मेरा civil score बहुत अच्छा है तो bank 12% पर दे देगा अच्छा जी 15% पर दे देगा लेकिन ऐसा थोड rate of interest तो हमें दिखी रहा है अपनी आखो से कि ये जो instant loan Fs है इतना भर भर के ले रही है लेकिन ये कोई भी नहीं बता रहा कि अगर in case आपने इनकी कोई भी एकादी किस्त दो चार पांच किस्ते default कर दी तो हो सकता है कि आपको भी नहीं पता कि आपके ओपर कितना भी आज एक तरह से लग जए जिसको बोलते हैं ने debt trap में फसना कि कर्च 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 के ओपर कर्च कर्च आप खुद भी आज की date में cases देखते होगे कि लोग किस किस हालत में पहुंच जाते हैं और क्या क्या करने की फिर ठान लेते हैं कि एक तरह से इतना जादा pressure हो जाता है तो ऐ अगर आप उससे agree करते हो ना बस आपने comment में I agree लिखना है और अगर आपको लगता है कि जो मैं information आपको दे रहा हूँ यह आपके काम की नहीं है तो बस आपने I don't agree लिखना है अगर आप I agree लिख रहे हो तो please video को like करना I don't agree लिखते हो तो please video को dislike करना ताकि मिरको एक motivation मिले और मेरे को ऐसा लगे कि जो हम काम कर रहे हैं वो काम ठीक कर रहे हैं मैं इस वीडियो में आपको कोई भी लिंक नहीं देने वाला और ना ही मैं Instant Loan Apps को प्रमोट करता हूँ मेरा मकसद यह है कि एक तरह से थोड़ी सी नव Financial Literacy हम फैला सके ठीक है पैसा कमाना है तो अच्छी तरीकों से या फिर जो बैंक वेगरा अच्छा काम कर रहे हैं उनके लिंक्स भी लगाए जा सकते लेकिन ये ऐसे घटिया घटिया Instant Loan Apps जो भी है XYZ जो ऐसी कमपनिया जो कल खुली हैं और उनको खुद को ही नहीं पता कि वो आके सर्वाइव करेंगी के नहीं करेंगी उनके प्लीज मैं लिंक्स नहीं लगाना चाहता है अब एक चीज समझो यहां यह मेरा खुद का Personal Loan लिया हुआ है ICA से बैंक से यहां आपके सामने मैंने screenshot लगाया है यह loan account number मैंने blur कर दिया क्योंकि YouTube की policies है यहां पे देखो loan amount 3,17,000 का लिया गया है और यहां पे 3,17,000 का loan है और इसकी जो किष्ट है वो 8,370 रुपे है देखो यहां लिखी भी हुई है 8,360 यह मैंने calculator में डाली थी तो exact amount match नहीं कर रही थी बस 13 रुपे का फर्क है तो यहां पे rate of interest देखो कितना निकल क्या है 13.4% तो यार 13.4% पे भी तो loan मिलता है अब मिलने को अगर मेरे से भी अच्छा किसी का civil score हो तो हो सकता है 12% पे भी मिल जाए देखो पहले हमने बैंकों को समझते है अगर मैं ICICI Bank की बात करूँ तो ICICI Bank को साफ बोलता है कि मेरे जो loan के rate of interest है वो साड़े 10% से लेके 16% तक vary करते है अगर किसी का civil score अच्छा नहीं है तो हम उसकी file भले ही reject कर देंगे लेकिन हम यह नहीं कहेंगे कि हम 20% पे loan देंगे हम 25% पे loan देंगे ऐसा नहीं होगा ऐसे ही SBI बोलता है कि हमारे personal loan के rate of interest 11.05% से शुरू हो जाते है ऐसे ही HDFC Bank के बोलता है कि हमारे personal loan के rate of interest साढ़े 10% से लेके 25% तक जाते है और ऐसे ही XS Bank के बोलता है कि हमारे personal loan के rate of interest वो 10.49% से शुरू हो जाते हैं अब एक चीज और बहुत सारी वीडियो में मैं समझाता भी हूं कि आज की डेट में आप पकड़ लो जी पेटियम क्या गएगा कि हमारा अदित्या बिरला के साथ एक तरह से पेटियम क्या गएगा पेटियम पे जाकर के परसनल लोन ले लो य इसने टाइप कर रहा है अदित्या बिरला के साथ यह दो-तीन और कमपनिया है यार पेटियम पे खिलिक करूंगा और अदित्या बिरला पे पहुंच जाओंगा ऐसे ही पीछे मैं ने पता नहीं किसकी वीडियो बनाई थी आगेस फिलिपकार्ट की वीडियो बनाई थी शा पे जाओं किसी को बिचोलीय बनाऊं और बिचोलीय को दो पैसे देने पड़ेंगे ना आपके बिहाफ पर कमिशन दो देगा क्योंकि फ्लिपकार्ट ने कस्टमर एक्सिस बेंक को लाकी दिया है तो हम खुद समझदार है हम एकसिस से ले लगी पड़ी है उनका कोई लेना करो कि bank से ही personal loan लो क्योंकि bank की ना maturity वे होता है ठीक है चलो एक बार आगे बढ़ते हैं फिर आगे सारी की सारी बात का discussion करेंगे अब यह कुछ एक loan app से इनके मैंने screenshot लगाए है ठीक है सबसे जादा कौन loan देता है ठीक है तो बजाज देखते हैं एकर हम यह देखें कि देखो कोई भी personal loan best कौन सा होता है जो मेरे को जादा से जादा समय दे उतारने के लिए जैसे कि मान के चलो इस टेन्योर वाइस देखूँ तो बजाज फिंसव मेरे को छे महीने से लेके 8 साल का समय देता है ऐसे ही नावी मेरे को जादा से ज जादा दे तो यही चीज best है ठीक है आगे बढ़ते हैं अब यहाँ पर देखो rate of interest की बात करते हैं नावी बोलते हैं कि हमारे rate of interest 9.9% से लेके 45% तक जाते हैं तो अब यहाँ देखना पड़ेगा कि मिरको कितने rate of interest पर यह personal loan loan देती है ऐसे ही बजाज finance जो फिंसव है यह 11 से लेके 37% यह screenshot है देखो कुछ कुछ तो यह बोलती है कि 36% यहाँ पर बोलते है कि 28.8% से तो शुरू ही होगा मतलब आप सोचके देखो अंत कुछ नहीं है मांगने को यह 100% भी मांग ले समझे कि आप बात को यह सारी की सारी चीज़े है rate of interest का यहाँ से अब आप screenshot ले ल एक लाग का लोन लिया 15% processing fees लग गई यानि account में तो आए मेरे सिरफ 85,000 पर आगे कल को मान लो कि यह मेरे से rate of interest मांग रहा है 35% का यह सर पे लोन चड़ गया एक लाग रुपे का खाते में भेजे हैं सिरफ 85,000 पर अब जो आगे किष्टे भरनी है वो 35% के ब्याज के आप से देख रही है और यह हो गए Play Store पे डाउनलोड कि एक तरह से कौन सी जो एप है वो कितना वो Play Store पे डाउनलोड है तो इससे हम यह पता लगा सकते हैं कि किस एप की किस जाधा credit वर दिने से ठीक है जी और बाकी यह हो गई Play Store पे किस एप की कितनी rating है तो चलो यह तो हम जाधा advertisement क्यों हो रही है इस instant loan app की कि आज की rate में कोई भी आ रहा है वो कह रहा है कि instant loan app से आप loan ले लो यह सबसे बढ़िया है कोई भी बैंकों का क्यों नहीं बता रहा भाई यहाँ पे 3-4-4% का commission है सर 3-4-4% का अगर मैं अपना link आपको दे दूँ और अगर मेरे link से कोई एक लाग का loan ले ले मैं किसी app का नाम नहीं ले रहा पर बहुत सारी ऐसी apps है ठीक है जी एक लाग का कोई मेरे link से loan ले लेगा न तो मेरे को 3 से ले करके 4000 उपे मिल गए अब आप सोचके देखो इस वीडियो को 5-6 लाग लोग 8-10 लाग हो सकते 1 million भी चला जाए इस पे view और best personal loan कोंस है देखो आप खुछ सोचके देखो कि मैं यहाँ पे link लगा दूँगा तो मेरा जुरूर फाइदा है लेकिन पता नहीं इंडिया के अंदर financial literacy सच में नहीं है बहुत सारे लोग एक तरह से blindly trust कर लेते हैं कि जो बात मानलो मैंने बोल दी है किसी और ने YouTube पे आके ब लोन दे दे ठीक है यह best personal loan है सर इससे उपर कोई भी अगर इसको वीडियो को देख रहे ना इससे उपर अगर आप जा रहे हो ना तो आप अपने साथ गलत कर रहे हो अगर आप personal loan उठा रहे हो ना 30% पे तो आप अपने साथ गलत कर रहे हो मैं 25% max बोल रहा हूँ मैं आप एक चीज बताओ अगर आप बहुत सारे लोग यह कहते हैं कि जी instant loan app पे ना loan मिल जाता है लेकिन bankों में loan नहीं मिलता ठीक बात है अगर आपका civil score खराब है तो आपको instant loan app loan दे देगी लेकिन bank आपको loan नहीं देगे अगर आप civil score को ठीक करने के मकसद से instant loan app पे जा रहे अपना civil score ठीक कर लो और भी बहुत सारे तरीके हैं तो आप बड़ी amount का loan क्यों ले रहे हो और अगर आपका civil score ठीक है या फिर मान के चलो कि almost ठीक ही है 1921 है कई बार loan reject हो जा तो आप वेट कर लो भाई अगर मान के चलो मान लो आपको बड़ी amount का loan चाहिए आज मान के चलो म bank देखो bank क्या है bank ने अगर नहीं देना तो वो 10,000 का loan भी नहीं देगा और नहीं देना तो 5,000,000 का भी नहीं देगा लेकिन ये क्या करते हैं कि आपको छोटी-मोटी amount का loan तो दे देंगे लेकिन बड़ी amount का loan देंगे नहीं तो आप समझ के चलो देखो एक चीज क्या है rate of interest processing fees मैं आपको यह समझा रहा था कि एक तो rate of interest पकड़ लो की 11-12% से पकड़के 20% या maximum 25% तक हो वो personal loan अच्छा है अब देने को मेरे को अगर instant loan भी दे दे तो ये भी अच्छी है तो आपको ऐसे भागना नहीं है कि एक loan app क्लिक करी और उस पे जो rate of interest आ रहा है वो ले लिया या 35-35, 40-40% पर भी देते हैं दूसरी बात processing fees को पकड़ो मालो मैं एक लाग का loan ले रहा हूँ उस पे processing fees काटता है बैंक अमूमन काटेगा 1%, 2% या जादा से जादा 3% इससे ओपर नहीं काटते हैं बैंक और अगर काटते भी हैं तो बड़े असानी के साथ हम उससे negotiate कर सकत लेकिन नहीं ही काटते 1% या 2% काटते हैं ठीक है जी लेकिन इनका देख लें तो मैंने जैसे कि आपको दिखाया कि 0-15% यार 20-20% तो processing fees भी काट देते हैं और अमूमन मान के चलो 7-8% तो आम बात है कि ये processing fees काटते ही काटते हैं तो यार जब मेरे पास कुछ पैसा ही नही best होता है देखो हर चीज best है अगर आपको सस्ते से सस्ता आपको personal loan देदे वो best है अब भले आप वो instant loan apps देदे या भले वो bank देदे अब एक last point आपको बताऊंगा ठीक है चलो pen को छोड़ देते हैं ये कोई भी ppt चला के छोड़ देते हैं देखो एक चीज समझो last point ये है कि एक तरफ आप रखो bank को एक तरफ आप रखो instant loan apps को bank क्यों better है क्यों मैं बैंको को better कहता हूँ मान लो xyz किसी की कुछ भी मजबूरी की वज़ा से वो loan का पैसा नहीं भर सकता ठीक है मान लो एक customer का नाम A है ये A भाई जो है वो पैसा नहीं भर सकता bank क्या करेगा A के घर प फोन तो नहीं करके कहेगा ना कि एक ही उकात नहीं है तो loan नहीं लेना चाहिए एक चीज़ आप समझो bank approach किसको करेगा जिसने default किया उसी के घर पे अप्रोच करेगा उसके बुवा नानी फूफा मामी उनको तो अप्रोच नहीं करेगा लेकिन दूसरी तरफ कोई भी instant loan app ल पहले तो उसे phone करेगा अब उसकी मानलो सच में कोई मजबूरी और वो loan नहीं दे सकता पहले तो उसको करेगा वो समझ जाएगा कि यहां से पैसा नहीं आ रहा फिर contact list उसके पास ही पड़ी उसके मामा को phone घुमाएगा कहेगा आपका फलाना रिष्टेदार है इसकी उकात नहीं है अब आपको पैसा देना पड़ेगा मामा जीटर जाएंगे और किसको पता है कि मैं को नो तों पैसा देने वाला और मेरा क्या उखाड लेगा मामा जीटर जाएंगे मामा जी जो है आपको phone खड़काएंगे वो कहेंगे कि जी ऐसे से phone आये था फिर बुगा जी के किसी और रिष्टेदार को phone कर दिया जाएगा और आपके उपर हर किसी का pressure आएगा कि ऐसे से हमारे पास phone आ रहा है आप pressure में आ जाओगे अब आपके पास पैसा नहीं है कहीं से भी ले के आओगे और अपना पैसा भरोगे तो यह कितना unmature way है और कोई सही तरीका नहीं है को है रिष्टेदारों को phone करके और आपको defame करना start कर दे ठीक है तो एक यह भी फरक है देखो कल को अब कोई भी loan लेता है वो इस नियत से नहीं लेता है कि उसको कल को default ही करना है वो इसी नियत से लेता है कि उसको पैसा भरना है लेकिन देखो यह फरक भी हो गया अब एक ची नहीं चलता है यार मैं किसी के ओपर टिक लगा दूँ यहां पर बैठ करके कि भाई यह वाली loan है best है मैं क्या करू यार मैं यह तो बता सकता हूं आपको की processing fees कितनी है अच्छा जी rate of interest कितनी है कल को कोई एकाती किष्ट भी default कर गया और यार कितनी penalties लगाते हैं कि बंदे का करूँगा कि आपको यह वीडियो लगी ना तो आपने जरूर लिखना I agree और वीडियो को like करना है और अगर आप मेरी बात से सहमत नहीं हो आपको लगते है कि मेरे को 5 ऐसी एप बतानी चाहिए थी कि जिससे पता नहीं कितने लाखों लोगों का नुकसान हो जाता या फिर क कुछ भी अगर आपको लगते हैं मेरे को comment में I don't agree लिखके और अपना reason नीचे लिखना और वीडियो को please dislike कर देना ताकि मेरे को पता लगे कि क्या like और क्या dislike ratio आ रहे है ठीक है ताकि मैं अगली वीडियो में फिर उसी हिसाफ से ध्यान रखों ठीक है और अगर आपको लग कि नहीं यार बहुत लोग ना बहुत आप भले आप कोई शहर में रहता होगा ना तो आपको financial literacy होगी ठीक है मैंने बैंक में काम किया मैंने रूरल एरियास में भी काम किया ठीक है मेरे मेरी महरास्टा के बिल्कुल ग्रामीन शेत्र में मैं वैसे नौर्थ इंडिया से बिल आपके उपर है बाकी मेरे को आप please response जरूर देना कि क्या हमें करना चाहिए और आगे कैसी वीडियो बनानी चाहिए तो चलो अभी के लिए this is the end of the video thanks for listening and thank you all